हलो फ्रेंड्स के आपको प्रेग्नेंसी है और आपको सीने में काफी जादा जलन रहती है आपको एसीडिटी की समस्या और हार्ट बन हो गया है और आपको लग रहा है कि उपरी हिस्से में बहुत जादा जलन हो रही है तो यह सारे सिम्टम एसीडिटी के और हार्ट बन के हो बढ़ क्यों जाता है जैसे ही प्रिग्नेंसी होती है तो प्रोजिस्ट्रोन का लेवल उपर बढ़ता है और प्रोजिस्ट्रोन का एक काम होता है smooth muscle को dilate करना, relax करना जिससे कि बच्चे को बच्चे दाने के अंदर यानि uterus के अंदर बढ़ने की जगह मिल सके लेकिन इसका effect दूसरे organs पर भी पढ़ता है जैसे कि जो खुन की नलिया होती है या अपने intestine होती है इन सब के उपर भी फरक पड़ता है क्योंकि वहां भी smooth muscles होती है तो वह भी relax हो जाती है तो जैसे ही इस hormone का level body में बढ़ने लगता है तो जो हमारा food pipe है जिसको कि इसोफेगस बोलते है उसका जो sphincter है जो उसको बंद रखता है वो muscles भी dilate हो जाती है यानि कि lose हो जाती है और जैसे ही वो lose होती है तो जो stomach में जो acid बनता है जो कि हमारे digestion के लिए बहुँ ज़ादा जरूरी होता है वो food pipe के उपरी हिस्से में जाने लग जाता है पहुँशने लग जाता है और वो एक जलन का कारण बनता यानि acidity का कारण बनता क्योंकि food pipe के जो cells है वो acid के कारण damage हो जाती है और जिसकी वज़े से हमें pain होने लगता है दूसरा common कारण है जैसे ही pregnancy के अंदर बच्चे का size बढ़ा होने लगता है तो उसका pressure pain के अंदर बंढता है और stomach को और intestine को जग है कम मिलने लगते है और वो compress होने लगते है और जैसे ही नीचे से pressure पड़ता है तो fluid उपर की level पे चड़ने लगता है और isophagus के अंदर acid का level बढ़ने लग जाता है जिससे कि अंदर की layer damage होने लगती है और वो acidity का heartburn का का कारण बनता है तो यह दो मोटे कारण है जिनकी वजह से acidity or heartburn होता है लेकिन अब हम इसको completely तो avoid नहीं कर सकते क्योंकि यह physiological problem है कि प्रग्जेश्टान का level pregnancy में बढ़ना ही बढ़ना है बच्चे का size बढ़ना ही बढ़ना है तो अब हम उसमें क्या कर सकते हैं तो सबसे important है कि आपको कुछ चीजें avoid करनी होती है और कुछ add करनी होती है तो जो avoid करनी है तो आप खाली पेट चाई और coffee बिलकुल avoid कीजे अगर आप चाई काफी पीते हैं तो साथ में biscuit, toast, मठरी या कोई भी solid चीज आप जरूर ले लीजे ताकि इनका जो acidifying effect है वो थोड़ा nullify हो जाए दूसरा, जभी भी आप खाना बनाएं या खाना खाएं तो उसमें मिर्च मसाले का level थोड़ा कम रखिए जिससे कि खाने की जो damaging प्रवर्थी होती है यानि कि acidity जो बढ़ाने के लिए provoke करता है मसाला वो कम होगा तो definitely acid का production ही कम होगा तो आपको acidity की समस्या भी कम होगी तीसरा आप कर सकते हैं कि आप ice cream और छाच और दही जैसी चीज़ें ज़ादा ले सकते हैं केला आप अपने खाने में add कर सकते हैं जिससे कि ये थोड़ा सा healing effect देते हैं और जब भी आप बैठें तो आप अपना posture सीधा रखिए और लेटते समय बैक के पीछे एक उँचा तकिया लगा लीजिए ताकि food pipe का ढलान नीचे की तरफ रहे तो acid उपर तक ना आप आए और आपको heart बन की इतनी समस्या ना जहिलनी पड़े जो चीज़े हमें add करनी है वो ice cream है दही है चाच है इसके इलावा ठंडी चीज़े है नारियल पानी है और बहुत सारा simple पानी है ये सारी चीज़े हम add कर सकते हैं इसके साथ ही साथ यदि लगता है कि खाने पीने की चीज़ों को avoid करने से और addition करने से भी हमें benefit नहीं हो रहा है तो जो anti-acid गोलियां आती है वो आप add कर सकते हैं जो सुबह-सुबह खाली पीट लेनी होती है इसके अलावा anti-acid gel आते हैं शीशी में आते हैं जो कि अपन एक ढखकन या दो ढखकन आपन ले सकते हैं जो सुबह शाम दो पर तीन टाइम लिया जा सकता है एक से दो चमच उनको लिया जा सकता है जिससे कि वो acid को neutrify कर देते हैं और ये acidity की समस्या तुरंत खतम हो जाती है कई बार acidity की समस्या iron के tablet लेने के कारण भी बढ़ जाती है तो आप अपने doctor से संपर कर सकते हैं और हो सकता है कि iron की गोली दो पांत दिन बंद करने से आपको acidity में आराम मिल जाए इसके साथ ही साथ कई बार और कोई गोली दवाई चल रही होती जो हमें सूट नहीं कर रही होती तो उसकी वज़े से भी acidity की समस्या हो सकती है तो doctor से इस problem को discuss करने से आपको काफी हद तक इसका solution मिल सकता है और यदि आपके इससे related और भी कोई सवाल है तो आप हमें comment box में लिखके पूछ सकती है और acidity कॉमन समस्या है definitely इसको deal किया जा सकता है इसके लिए इतना चिंता करने की और घबराने की बात नहीं होती है और doctor के सहयोग से इसकी medicine लेकर आप इसको आराम से handle कर सकती है हम आप से फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक नमस्कार